Hello everyone, welcome to ias point. आज हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं विकास और जीवन शैली के बारे में, ठीक है। तो ये हमारा जो इलेवेंथ क्लास का पार्ट फर्स्ट की polity का था, इसमें पार्ट फर्स्ट और सेकंड थे। तो इसका पार्ट फर्स्ट का हमारा ये आज लास्ट चैप्टर है एंड लास्ट पॉइंट है, और कल से हमारा जो स्टार्ट होगा वो होगा हमारा इलेवेंथ क्लास polity की जो NCERt है उसका पार्ट सेकंड है, ठीक है। तो इसमें से हमने विकास के या कहें कि डेवलपमेंट के कई सारे आयाम देखे, वहाँ पे कुछ हमने चुनौतियाँ भी देखी, कुछ उसके निगेटिव सेंस देखे एंड कुछ उसके पॉजिटिव सेंस भी हमने देखे हैं। अब यहाँ पे यदि हम बात करते हैं कि जो डेवलपमेंट होता है उसका हमारी जीवन शैली पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है या क्या उसका मतलब आ, सही तरीके से हमारे जीवन में इसका उपयोग होता है या नहीं होता, या हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है या नहीं होता है, थोड़ा सा आज हम इसके बारे में जानेंगे। ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही है। और इसको ख़त्म करने के बाद हम अपनी पार्ट सेकंड में आ जाएंगे। लेकिन उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट बात है, जो जो भी यहाँ पे क्या हो कि इंटरेस्टेड हो यूपीएसआई के जो भी फॉर्म फिल किए हों या मतलब फॉर्म फिल कर जो भी उसकी वैकेंसीज आई थी, तो जो उसके पेपर दे रहे हों, ठीक है, जो नहीं दे रहे मैं उनके लिए नहीं कह रही हूँ, जो उसका एग्ज़ाम दे रहे हैं और उनको पूरा सिलेबस वाइज होल सिलेबस पूरा कंप्लीट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और पूरी ias point की जो टीम है वो उन्होंने पूरा आपका तैयार किया है। तो इसमें से आप क्या कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप में इसका सारा जो भी प्रोसेस है कि किस तरीके से आप परचेज कर सकते हैं, तो आप उसे वहाँ से ले सकते हैं। एंड बहुत ही इसका नहीं कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है, यानी कि दो समथिंग दो सौ पी डी एफ आपको बहुत ही सस्ते उसमें मिल रही है, जो कि आप ले सको, ठीक है, इजीली आप उसे परचेज कर सको। और यहाँ पे हालांकि ऐसा कोई मोटो नहीं था अपना, आपको पता है कि आ, हम सारे चीज़ें फ्री प्रोवाइड कराते हैं, बट एक्चुअल में आ, हमने जिससे आ, ये सारी चीज़ें कंप्लीट कराई, हमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा उन्हें पेमेंट करनी पड़ी है, तो इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही है, क्योंकि अब इतना तो नहीं हो पाता है कि अपने घर से ही सारी चीज़ें लगाई जाएं। सो आई होप कि आप लोग समझ रहे होंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होगी और कोई ज़बरदस्ती भी नहीं है, जो भी इंटरेस्टेड हो तो वो ले सकते हैं। एंड आई आपको पता है कि ias point जितने भी आपके मटेरियल देते हैं वो कैसे रहते हैं, ठीक है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कितने इंपॉर्टेंट होते हैं एंड कितने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, तो वो आप बहुत अच्छे तरीके से समझ भी सकते हैं। एंड उसी हिसाब से आपको जो भी इंटरेस्टेड हो वो ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि UPSC की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ हम क्या करते हैं कि अपनी एक मतलब अलग से कि चलो ठीक है हमारे पास कोई भी एक यदि जॉब आ जाती है तो कहीं ना कहीं हमारा फ्यूचर हम ऐसा समझेंगे कि सिक्योर यदि इसमें नहीं होता फिर भी हमारे पास एक तो है, ठीक है। तो और नहीं भी है तो भी हमें पेपर वगैरह देते रहना चाहिए। तो जो भी लेना चाहे वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपका व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, तो इसमें आप क्या करेंगे, कॉल करके वहाँ पे संपर्क कर सकते हैं, जो कुछ भी है मैसेज करके जो इसकी प्रोसेस है इस नंबर के थ्रू आपको वो वहाँ से सारी चीज़ें बहुत ही ईजिली बता दी जाएंगी क्या कैसे हैं एंड कैसे आप ले सकते हो, जो भी उसकी प्रोसेस है वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब हम आते हैं अपने विकास में जो पढ़ रहे थे। तो यहाँ पे यदि हम बात करते हैं तो जो जीवन शैली और विकास है, तो इसमें क्या है कि विकास का जो वैकल्पिक मॉडल है तो वो विकास की महंगी, पर्यावरण की नुकसान पहुंचाने वाली और प्रौद्योगिकी से संचालित सोच से दूर होने की कोशिश करता है, ठीक है। तो ये जो डेवलपमेंट का हम एक काल्पनिक दुनिया तैयार करते हैं, कुछ ऐसे वैकल्पिक मॉडल तैयार करते हैं, तो इसमें क्या होता है कि विकास की सबसे पहले तो महंगी यानी कॉस्टली, देन क्या होता है हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाने वाली, और उसके बाद क्या होता है कि टेक्नोलॉजी या प्रौद्योगिकी की बात करें तो से संचालित सोच से दूर होने की कोशिश करता है। देन क्या होता है कि विकास को देश में मोबाइल और उसके बाद हम बात करें तो जो मोबाइल फ़ोनों की संख्या अत्याधुनिक हथियारों या कारों के बढ़ते आकार से नहीं बल्कि लोगों के जीवन की उस गुणवत्ता से नापा जाना चाहिए जो उनकी प्रसन्नता, सुख, शांति और बुनियादी ज़रूरतों को पूरा होने में झलकती है। तो इसमें क्या बताया गया है कि हम आ, किसी भी हमारे समाज में किसी भी आदमी को इज्जत दी जाती है वो किसकी वजह से दी जाती है? क्या कभी ऐसी इज्जत किसी आदमी को मिली है कि चलिए ठीक है ये पर्सन एक्स वाई जेड जो भी हैं कि इनके द्वारा बहुत अच्छा काम किया जा रहा है या ये बहुत ईमानदार हैं तो हम उनकी इज्जत करते हैं? जी बिल्कुल भी नहीं। आज समाज में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। हम क्या करते हैं, जिसके पास बहुत ज़्यादा पावर है, बहुत ज़्यादा पैसा है, वो भले ही उसका कृत्य बहुत ही घटिया वाला हो, लेकिन हम उसके आगे पीछे हमेशा हाथ पैर जोड़ने के लिए तत्पर रहते हैं कि कभी भी हमें मौका मिले हम इनको ज़रूर अपने घर में लाना चाहेंगे, इनका ज़रूर हम सम्मान करना चाहेंगे, इनसे एक बार ज़रूर हम बात करना चाहेंगे। लेकिन जो इंसान सच में उसके अंदर सच्चाई है, उसके अंदर आ, मतलब सेवा भावना है, तो उसकी हम कद्र कभी नहीं करते और आज के समाज में तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो इसमें यही बताया गया कि आप किसी के कार से, किसी के मोबाइल फ़ोन से आ, उसकी ये मत आकिए कि हम आप देश का विकास कर रहे हैं। यहाँ पे मेन चीज़ क्या है कि बुनियादी जो है, जैसे प्रसन्नता हो गई और सुख शांति और बुनियादी जो कुछ ज़रूरतें उनका पूरा होना ही विकास झलकाता है। अब यहाँ पे हमने दे दिया किसी के पास, आपने स्मार्टफोन सपोज बांट दिए और वहाँ पे सबके पास कारें हो गई, तो इससे आ, कौन सा मतलब ऐसा तो खैर हो नहीं सकता है क्योंकि आ, इनकी जो प्राइस होती है तो सबके पास तक नहीं तो आज को गरीब लोग भी कार से घूमते, ठीक है। हो सकता है पुरानी ले लेते लेकिन चलते कार से वो भी। तो ऐसी अभी नहीं आई है स्थिति कि यहाँ पे भी ऐसा कुछ हो जाए। तो इसमें बताया गया कि आप इस तरीके से कर सकते हो। देन क्या होता है कि एक स्तर पर प्राकृतिक संसाधनों को संरक्षित रखने और ऊर्जा से फिर से प्राप्त हो हो सकने वाले स्रोतों का यथासंभव उपयोग करने के प्रयास किए जाने चाहिए। और वर्षा जल संचयन, और इसमें क्या होता है कि जो हमारा वर्षा का जल होता है उसका आप संचयन करें, सौर एवं जैव गैस संयंत्र का उपयोग करें, लघु पनबिजली परियोजना जो होती हैं, जैव कचरे से खाद बनाने हेतु कंपोस्ट गड्ढे बनाना आदि इस दिशा में संभव प्रयासों के कुछ उदाहरण आप देख सकते हैं, ठीक है, कि किस तरीके से हम डेवलपमेंट भी कर लेंगे और साथ साथ ना तो हम एनवायरनमेंट को ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे, ना तो हम अपने जीवन में ज़्यादा इसका इफेक्ट पड़ने देंगे, ठीक है। तो इसमें से क्या बताया गया है कि वर्षा जल जब भी आप देख रहे हैं कि लगातार जो वाटर लेवल है वो घटता जा रहा है, ठीक है, जब घटता जा रहा है तो हमारे लिए वो बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है। तो अब हम क्या करना चाहिए हमें कि जो वर्षा का जल है उसे हमें ऐसे ही नहीं बह जाने देना चाहिए। हम क्या करें कि कहीं पे छोटे छोटे डैम बना दें, तालाब बना दें, वहाँ पे उनका संचयन करें। देन क्या होगा कि वो जो वर्षा का पानी होगा या तो रिसके ज़मीन के अंदर चला जाएगा, ज़मीन के अंदर चला जाएगा तो वो कहीं ना कहीं ट्यूबवेल वगैरह के द्वारा हमें ही मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पे आ, कुछ आप यदि अपने घर वगैरह में बनाते हैं तो उसका बाष्पीकृत हो जाता है, तो उससे भी कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा होता है। तो हमें वर्षा जल जो भी है उसका संचयन करना चाहिए एंड जो सौर एवं जैव गैस संयंत्र का उपयोग करना चाहिए, तो चाहे आप सोलर गैस का उपयोग करें या कि जैव गैस, ठीक है, जैसे हम एलपीजी यूज करते हैं एंड मोटर गाड़ियों के लिए सीएनजी की बात की जा रही थी और कई जगह पे इसका हो भी गया है कि पेट्रोल की जगह गैस से सीएनजी गैस से क्या गाड़ियाँ चलेगी। तो कई जगह पे आप देखेंगे कि आपके रूरल एरिया एरिया में भी कहीं कहीं पे दिख जाएगा। हालांकि मैं नहीं कह सकती कि हर जगह पे ये सुविधाएं हो चुकी हैं, लेकिन कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ पे कि ये सुविधाएं अब चलाई जा रही हैं, ठीक है, कि सीएनजी और उसके बाकायदे जैसे आपकी यहाँ पे यदि आप पेट्रोल पंप जाते थे उसी तरीके से वहाँ पे वो गैस पंप होता है, ठीक है, कि वहाँ जाके आप गैस भरा सकते हो सीएनजी और उसके बाद आपकी कार प्रॉपर तरीके से चलेगी। तो इससे क्या होगा कि थोड़ा जो पेट्रोल और डीजल के जलने से हमारे इन्वायरमेंट में इतना ज़्यादा प्रदूषण हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो कमेगा, ठीक है। जैसे हम खाना बनाने के लिए ईंधन का यूज करते हैं, अभी लकड़ी का यूज करते हैं और जो गाय या भैंस के गोबर से बने उपले होते हैं हम उनका यूज करते हैं, तो उससे क्या होता है, धुआं निकलता है, ठीक है, और धुआं निकलता है तो उससे जो खाना बना रहा है उसकी तो खांसी कभी बंद ही नहीं होती है, उसके स्वास्थ्य के लिए वो बहुत हानिकारक होता है। एंड यहाँ पे बात करें तो हमारे इन्वायरमेंट के लिए भी ये धुआं कहीं ना कहीं खतरनाक होता है, ठीक है। तो इससे यदि हम एलपीजी का यूज कर रहे हैं तो क्या होगा कि यहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हम बचाव अपना भी कर सकेंगे और अपने इन्वायरमेंट का भी हम बचाव कर पाएंगे। हालांकि अभी आप देखें यदि तो कुछ इसका यदि फ़ायदे हैं तो नुकसान है, ये बात आपको हमेशा याद रखनी चाहिए। एंड अभी हमारे केंद्र सरकार के द्वारा उज्ज्वला योजना चलाई गई थी, ठीक है, तो उज्ज्वला योजना में शायद हो सकता है कि आप लोगों के घर में मम्मी, भाभी या जो भी हैं दादी वगैरह, वो इससे लाभान्वित हुई होगी, क्योंकि अब 800 करोड़ से ज़्यादा ही लोगों को दे दी गई थी पिछले बार के बजट में ही। तो इस बार के बजट में मतलब और उसका टारगेट रखा गया था कि इस बार कंप्लीट हमें पूरा कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबको वो स्कीम के तहत ऐसा नहीं कि सिर्फ एमपी में है या यूपी में है या महाराष्ट्र में है, ऑल ओवर इंडिया में है। तो वो उसकी स्कीम के तहत सबको क्या दी जा रही है, गैस दी जा रही, गैस का कनेक्शन दिया जा रहा है, गैस सिलेंडर दी जा रही है कि वहाँ से क्या हो कि ये ईंधन वगैरह का जो है वो सिस्टम ख़त्म हो, क्योंकि आ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं औरतों को बाहर लकड़ी लेने जाना पड़ता है, उपले इकट्ठा करने जाना पड़ता है, मतलब और खाना बना रही हैं तो भी धुआँ में बैठ बैठ के मतलब उनकी हालत तो ऐसी हो जाती है कि बनाने के बाद वो खाने लायक रह ही नहीं जाती हैं। तो और गाँव वगैरह में देखेंगे तो गाँव वगैरह में तो और ज़्यादा आहार होता है घर वालों का। तो मान लीजिए कि चार लोग भी हो गए ना, तो जो बनाने वाला वो इतना सारा बनाएगा और उसके बाद उसके खाने की भी हिम्मत नहीं रह जाती है। तो यहाँ पे क्या होगा कि यदि गैस वगैरह का कनेक्शन मिल जाएगा तो कहीं ना कहीं वो थोड़ा, जैसे अब गर्मी आ गई, गर्मी में चूल्हे के सामने वो भी जो आपके लकड़ियों के चूल्हे जलते हैं उनके सामने बैठना बहुत ही टेढ़ी खीर होती है और जो बैठता है वही जानता है, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे हमने गैस कनेक्शन दे दिया तो आप चाहे एसी चला के बैठ जाओ, हालाँकि गरीबों के पास एसी तो नहीं होती है, नहीं तो गैस सिलेंडर ज़रूर होता है, ठीक है। तो ठीक है, फ़ैन वगैरह होते या नहीं भी होते हैं तो आप उसे रख लोगे तो उससे इतना ज़्यादा हीट नहीं निकलती है कि आपको परेशानी हो, तो कहीं ना कहीं फ़ायदा होता है। देन उसके बाद अब हम बात करें यहाँ पे आ, क्या होता है कि जो कचरे वगैरह होते, आप देख रहे हो हर घर पे आपके वो एक आता है ना, गाड़ी लेके आता है और वो उसका गाना भी अच्छा खासा चलता है, गा, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, कुछ ऐसा ही है, ठीक है। तो वहाँ से वो कचरा आता है उसका आप यूज कर सकते हो, या उससे भी हम कई चीज़ें बना सकते हैं, या उसे कहीं व्यवस्थित एक जगह पे ले जाके डाल सकते हैं। तो वहाँ से क्या होगा कि थोड़ा प्रदूषण उससे भी हम कम कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे अपना सकते हैं रास्ते। और वैसी गतिविधियों को स्थानीय स्तर पर लागू करना और इसलिए लोगों को मतलब लोगों की अधिक संलग्नता आवश्यक होगी। बड़े सुधार को प्रभावी बनाने के लिए बड़ी परियोजनाएं ही एकमात्र तरीका नहीं है कि हमें बड़े सुधार को प्रभावी बनाना है तो हम बड़ी स्कीम्स ही लाएं, बड़ी परियोजनाएं ही चलाएं, इम्पोर्टेंट नहीं है। छोटे-छोटे से भी हम बड़ा काम कर सकते हैं। और उसके बाद क्या होगा कि बड़े बांधों के विरोधियों ने छोटे बांधों की वकालत की है जिनमें बहुत कम निवेश की ज़रूरत होती है। यानी कि जो ऐसा मान रहे हैं कि आप बड़े डैम नहीं बनाओगे, उन्होंने क्या किया कि आप छोटे-छोटे डैम बना लो, ठीक है। और उसके बाद इसमें उन्हों उनका ये मानना था कि निवेश का खर्च भी जो आपका इन्वेस्टमेंट है उसका थोड़ा जो लागत है वो भी कम आएगी और विस्थापन मामूली होता है। ऐसे छोटे बांध स्थानीय आबादी के लिए अधिक फायदेमंद हो सकते हैं। यदि आप एक बड़ा डैम ना बना के छोटे छोटे कई जगह पे बना दें तो वहाँ से क्या होगा, ऐसा लोगों का कहना है, ठीक है। और जो भी इंजीनियर वगैरह मानते हैं कि हम कई जगह पे वही वही बनाएंगे, तो सपोज मान के चलिए कि हम यहाँ पे बना रहे हैं, थोड़ा सा बनाते हैं, फिर यहाँ पे बनाते हैं, फिर यहाँ पे बनाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा समस्या आ जाएगी। और उतना प्रॉपर जितने अमाउंट में हमें इलेक्ट्रिसिटी वहाँ से उत्पन्न करनी है, हो सकता है कि उसकी उतनी क्षमता ना रह जाए, ठीक है। तो इसमें से क्या बताया गया है कि कहीं ना कहीं उनका भी कहना सही है, लेकिन जो बनाने वाले हैं तो कहीं ना कहीं उनका भी कह आ, करना सही है, क्योंकि आप लॉन्ग टाइम के लिए बना रहे, ऐसा तो नहीं है कि हमने आज बनाया कल बिगड़ता फिर हम आते हैं फिर परसों यही करते रहना, ठीक है, बिगड़ता है। हालांकि इसमें आप देखते हो कि गवर्नमेंट का जो भी काम होता है वो कितने लोगों से होकर आता है फिर वो काम होता है, तो वहाँ पे बिगड़ना स्वाभाविक होता है। लेकिन ठीक है कि ऐसा नहीं कि अब हम हर जगह पे बनाएं, हर जगह पे करें, तो लेकिन लोगों का ऐसा है और आप लोग भी सुझाव दे सकते हैं कि छोटे-छोटे बांध बनाते हैं तो समस्याएं तो हो सकती हैं, लेकिन क्या होगा कि इससे जो आबादी है मतलब दूसरे जगह जाने वाली वो कहीं ना कहीं उसकी संख्या कम होगी और उनके लिए फ़ायदेमंद, जो वहाँ रह रहे हैं उनके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है ये। और इसी के साथ साथ क्या होता है कि हमें अपने जीवन स्तर को बदल कर उन साधनों की आवश्यकताओं को भी कम करने की ज़रूरत है जिनका नवी मतलब नवीकरण नहीं हो सकता है, और यह एक पेचीदा मसला है। यहाँ पे हम इनके साथ साथ जो अभी हमने देखा कि कई सारे उपयोग हम कर सकते हैं, छोटे-छोटे से ही कर सकते हैं लेकिन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आगे देखें तो क्या बताया गया है कि जो नवीकरण नहीं है, ठीक है, जो नवीकरण है तो आप क्या करोगे कि उसे दोबारा प्राप्त कर सकते हो, जो नवीकरण नहीं है तो उसे आप क्या करोगे, यहाँ पे बताया गया है कि जो सूर्य की आपकी रोशनी है तो मान लीजिए कि आज है कल भी आपको मिल जाएगी, इसमें कोई डाउट नहीं कि कल सूर्य की रोशनी आपको नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो कल नहीं तो परसों मिल जाएगी, लेकिन वो मिल जाएगी। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो कि आज आपने ख़त्म कर दी तो वो आपको लाइफ टाइम नहीं मिलने वाली है। तो इन संसाधनों को हम क्या करें, इनकी बचत करें, ठीक है। और ए, क्योंकि क्या होता है कि ऐसा लग सकता है कि लोगों से निम्न स्तर का जीवन जीने के लिए कहा जा रहा है, तो यहाँ पे आ, हम लोग ऐसा कह रहे हैं, राइटर बोल रहे हैं कि यदि हम ऐसा सीधे सीधे कह रहे हैं छोटे छोटे काम करो आप, आ, हर चीज़ पे बचत करो, तो ऐसा माने कि हमें तो बिल्कुल हम रईसों वाला ज़िंदगी जीने की सोच रहे थे कि जो आज है तो जी लेते हैं बिंदास तरीके से, कल की कल देखा जाएगा, होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो दुनिया मरेगी तो हम भी मर जाएंगे, टेंशन फ्री, ठीक है। तो हम तो अभी ये वाली ज़िंदगी जीना चाह रहे थे, अब यहाँ पे ये बता रहे हैं कि तो आप थोड़ा थोड़ा उसे कम करो, तो उसके क्योंकि क्या होता है ना कि हमने कम किया।
आपने कम किया और तीसरे ने कम किया, चौथे ने कम किया, पांचवे ने कम किया, तो क्या होगा, एक क्रांति सी आ जाएगी और कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा हम इकट्ठा कर पाएंगे। जैसे मान के चलिए कि आ, कोई कहीं पे हमें चंदा इकट्ठा करना किसी काम के लिए, ठीक है, तो हमारे बजट में बिल्कुल जैसे एक बाल्टी पानी से एक गिलास पानी निकाल लेना आ, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता और पता नहीं चलता कि आपने निकाल लिया कि नहीं। उसी तरीके से आपके बजट में से यदि हम कहते हैं कि आपको एक रुपये देना है, ठीक है, तो मान लीजिए कि ऐसे हम एक हज़ार लोगों से कहते हैं कि एक एक रुपये आपको देना है, किसी को बिल्कुल भी समस्या नहीं होगी, बहुत ही हंसते हंसते आप भी दे दोगे कि अरे क्या एक रुपये ये तो है, क्या दिक्कत है, क्या जाता है, दे देते हैं। तो आप भी एक रुपये दे दोगे, ऐसे ही पूरे एक हज़ार पब्लिक एक रुपये दे देगी, हमारा पैसा कितना हो जाएगा, एक हज़ार रुपये हो जाएगा। यानी कि हमें जितने की ज़रूरत थी कहीं ना कहीं हम उससे भी ज़्यादा इकट्ठा कर लिए, क्योंकि हो सकता है कि हम एक हज़ार लोगों से ही मांगे, लेकिन कुछ और भी अपने आप से आके दे सकते हैं, चलो अच्छा काम हो रहा, लेकिन यहाँ पे आ, कौन सा बहुत बड़ा लग रहा है तो दे देते हैं एक रुपये। हमने दस हज़ार नहीं मांगा, बीस हज़ार नहीं मांगा, हमने एक रुपये मांगा। तो इसमें से यही है कि हम चीज़ों को क्या करें, थोड़ा बचा के चलें और एक मतलब हम शुरू करें, हम कभी ऐसा मत सोचें कि आ, नहीं हम क्यों करें, दूसरा कर नहीं कर रहा तो नहीं कर रहा, हम तो अपनी ज़िंदगी जिएंगे, हमें क्या फ़ाय मतलब है कि पेड़ पौधे नष्ट हो रहे हैं, इन्वायरमेंट हमारा नष्ट हो रहा है, कौन सा हमारे बस से हो रहा है। हम तो भैया चार ठो गाड़ियाँ चलाएंगे, अपने घर में रखेंगे और चारों हम रनिंग पे लाएंगे, कुछ भी हो जाए हमें चलानी है। तो बेटी अलग गाड़ी से जाएगी, पापा अलग गाड़ी से जा रहे हैं, मम्मी अलग गाड़ी से जा रही है, भैया अलग गाड़ी से जा रहे हैं, और हमारा जो यहाँ का प्रदूषण है वो आए दिन बढ़ता जा रहा है। तो हमने सोच लिया कि हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, हम क्या करेंगे, फ़र्क हमें भी पड़ता है। ऐसा नहीं है कि फ़र्क हमें नहीं पड़ता, फ़र्क बहुत बड़ा पड़ता है। बस सोचने का नज़रिया होता है फिर कि हमें क्या करना है, जो मतलब वो नहीं सुधर रहे, वो नहीं सुधर रहे, हम क्यों करें। तो हम खुद सुधर जाए ना, दूसरों की मान ना देखें। वो एक है ना कि एक कहावत है कि जब हम किसी की तर, किसी की तरफ एक उंगली उठाते हैं, तो सपोज मान के चलिए कि आपने ऐसे किसी को एक उंगली दिखाई, ठीक है, हम कहते हैं ना उसकी तरफ इशारा करके, तो आपकी ये जो तीन उंगलियां हैं वो आपकी तरफ मुड़ी होती हैं, ठीक है। हमने एक उसकी तरफ दिखाया है, ये तीन उंगलियां हमारी तरफ इशारा कर रही हैं कि मतलब एक बड़ा होता है कि तीन बड़ा होता है, तो यहाँ पे तीन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम उसे एक दिखा रहे हैं तो तीन बोल रहे हैं कि बेटा पहले अपने आप को देख लो, आप किस लाइन पे हो, कहाँ पे हो, और उसके बाद उसे एक उंगली दिखाना। हम बहुत बहुत बड़ा लेक्चर दे जाते हैं कि उसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया। हम खुद नहीं देखते कि हमने क्या किया है, क्योंकि हमारी एक बहुत बड़ी कमी है कि हम अपनी कमी नहीं देखना चाहते हैं। और उसके बाद खैर फिर मेरा यहाँ से <laughs> कुछ हटके जा रहा है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत ये आप लोगों को समझ के चलिएगा। इन्वायरमेंट के लिए हम सब यदि चाहेंगे तो सुधार होगा, हम में से कोई एक भी नहीं चाह रहा ना तो समस्या विकराल बन सकती है। और उसके बाद अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो इसमें सीधे तौर पे बताया गया है कि ऐसा नहीं कि निम्न स्तर में जीवन जीने के लिए कहा जा रहा है, और इसे चयन की उन उनकी आज़ादी में कटौती भी माना जा सकता है, लेकिन जीवन जीने के वैकल्पिक तरीकों की संभावनाओं पर बहस करने का मतलब अच्छे जीवन की, यहाँ पे यदि हम बात करें तो वैकल्पिक दृष्टि को खोलकर स्वतंत्रता और सृजनशीलता की संभावना बढ़ाना भी है। और ऐसी किसी नीति के लिए देश भर में क्या होता है कि लोगों और सरकार के बीच बड़े पैमाने पर सहयोग की ज़रूरत होगी, और इसका अर्थ होगा कि ऐसे मामलों पर निर्णय लेने के लिए लोकतांत्रिक तरीका अपनाया जाए। और अगर हम विकास को किसी की आज़ादी में बढ़ोतरी की प्रक्रिया के रूप में देखते हैं और लोगों को निष्क्रिय उपभोक्ता भर नहीं मानकर विकास लक्ष्यों को तय करने में सक्रिय भागीदार भागीदार मानते हैं, तो क्या होगा कि वैसे मसलों पर सहमति तक पहुंचना संभव है। इस प्रक्रिया में अधिकार, स्वतंत्रता और न्याय की हमारी अवधारणाओं का भी विस्तार होगा। तो यहाँ पे लोगों की, आम लोगों की इसमें बताया गया है कि कहीं ना कहीं हमें सहमति वगैरह लेनी होगी। अब आते हैं हम कंक्लूजन में। ओवरऑल जितना हम पढ़े हैं तो जो आपने डेवलपमेंट पढ़ा, ठीक है, तो अभी हम कंक्लूजन, ठीक है, अभी दो चार मिनट के लिए मान लीजिए कि नहीं हो रहा, आप अपने दिमाग में सोचिए अभी बिल्कुल जस्ट तुरंत जैसे मैं बोल रही हूँ, अभी सोचिए अपने दिमाग में कि आपने विकास पढ़ा एंड विकास से पूरा ओवरऑल क्या निकल के आता, आपके अकॉर्डिंग क्या समझ में आता, बिल्कुल बुक में नहीं देखना, जो उसमें लिखा है आप उसका कितना एनालिसिस कर पा रहे हो, क्या कंक्लूजन निकाल पा रहे हो कि हमने विकास में देखा कि हम विकास किस तरीके से कर रहे हैं, कैसे हो रहा है, कितनी हानि हो रही है, कितनी नुकसान हो रहा है, उसका क्या फ़ायदा हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो वो चीज़ें हम देख चुके हैं, ठीक है। उसमें केंद्र सरकार क्या कर सकती है, लोकतांत्रिक राष्ट्र क्या कर सकती है, तानाशाह वाले राष्ट्र क्या कर सकते हैं, उसमें लोगों के जीवन पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो आप उसका कंक्लूजन इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। और अभी आपके माइंड में कुछ ना कुछ तो यदि आप ध्यान से सुने होंगे, जो भी तीन चार पार्ट में था ये, आप सारे के सारे सुने होंगे तो आपको ये बहुत अच्छे तरीके से कंठस्थ हो गया होगा। और सिर्फ सुने बस नहीं होंगे, मेरे को सुनने से पहले आप बुक भी पढ़ चुके होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप कंक्लूजन इजीली अपने वर्डों में इसका लिख सकते हो। खैर यहाँ पे देखते हैं कि इनका जो कंक्लूजन आता है वो क्या आता है।
विकास का विचार बेहतर जीवन की कामना से जुड़ा है। सीधे तौर पे हमने जो अभी तक समझा कि डेवलपमेंट का है, जो लोगों का मानना है, ऐसा होता नहीं, ठीक है। लोगों का मानना क्या है कि विकास का जो है विचार है वो जीवन का जीवन की कामना से जुड़ा है, वो भी बेहतर, ठीक है, ऐसा घटिया वाला नहीं, बेहतर वाला इसमें बताया गया। और ये बहुत ही सशक्त कामना है और बड़ बेहतरी की उम्मीद मानवीय कार्यों की संचालक शक्ति है। और इस अध्याय में हमने देखा कि समृद्धि पाने में के व्यापक रूप से स्वीकृत विचारों को कैसी आलोचनात्मक छानबीन हुई है। और उसके बाद क्या हुआ है कि विकास के अधिक न्यायपूर्ण, टिकाऊ और लोकतांत्रिक मॉडल के लिए बहुस्तरीय खोज जारी है। और इस प्रक्रिया में राजनीतिक सिद्धांतों की समानता, लोकतंत्र और अधिकार जैसी संकल्पनाओं की पुनर्व्यवस्था भी हुई है। और देन उसके बाद क्या होता है कि विकास के लक्ष्यों का अनुसरण करने के दौरान उठे मसले बताते हैं, जो भी उसमें कुछ बिंदु उठाए गए थे वो हमें क्या बताते हैं कि हमारे चयन का बाकी मनुष्यों और दुनिया के अन्य जीवों पर भी प्रभाव पड़ता है। कि हमने देखा ना कि हमारे इन्वायरमेंट पे प्रभाव पड़ रहा है, हमारे जीवन पे प्रभाव पड़ रहा है, हमारे समाज पे उसका इफेक्ट पड़ रहा है। तो सिर्फ आपने विकास की नीतियाँ बना दी तो उससे हमें हर एक तरीके के इधर उधर देखना होगा। ऐसा नहीं कि हमने बना दिया विकास की नीतियाँ और उसका कार्य हम आरंभ कर देते हैं। हमने ये नहीं देखा कितने को फ़ायदा हो रहा है, कितनों को नुकसान हो रहा है, हम किस के लिए ये कर रहे हैं, क्या नहीं करना चाहिए था, सीधे हमारे मन में आके बना देते हैं और हमने उसे शुरू कर दिया। तो इसमें से ये चीज़ें हम अभी इसमें पढ़ चुके हैं और इसलिए क्या होता है कि हमने अपन मतलब हमें अपने को व्यापक ब्रह्मांड का अंग ही समझना चाहिए, क्योंकि हमारी नियति आपस में जुड़ी हुई है। साथ ही मेरा कार्य दूसरे पर ही नहीं, भविष्य की मेरी संभावनाओं पर भी असर डालता है। यानी कि जो आज हम करेंगे, अभी जो मैंने आपके कार का एग्जाम्पल दिया, तो जो आज हम करेंगे, ठीक है, वही आप ये मत सोचिए कि दुनिया वाले क्या कर रहे हैं, दुनिया वालों को साइड पे रखिए। जो आज हम करेंगे तो कहीं ना कहीं यदि हम अच्छा करते हैं तो हमारी आने वाली जो पीढ़ियाँ होगी, जो आने वाले आपके बच्चे होंगे, नाती होंगे, पोते होंगे, वो क्या करेंगे कि उनकी जो है लाइफ स्टाइल बेटर होगी। हमने अच्छा किया तो उनके लिए वो अच्छा होगा, लेकिन हमने क्या किया कि इससे धीरे धीरे नष्ट किया और आने वाली जो पीढ़ियाँ होंगी वो उनका जीवन भी गर्त में जाएगा। वो चाहे भी कि उसे उभार ले, यानी कि उस सिचुएशन से उभर के दोबारा ऐसी कंडीशन में आ जाए कि बेहतर बना ले, लेकिन फिर एक बार जो चला जाता वो दोबारा नहीं आता है। और हमारी धरती जो इतनी बड़ी है तो यहाँ पे इसकी ना लंबाई ना चौड़ाई बिल्कुल नहीं बढ़ रही, सिर्फ बढ़ रहे हैं तो हम बढ़ रहे हैं, यानी कि जो इसमें रहने वाले जीव जंतु हैं, मनुष्य हैं, वो बढ़ रहे हैं, ना कि हमारी धरती बढ़ रही है। आप देखते हो कि आप जब यहाँ पे इन्वायरमेंट इकोलॉजी पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको एक वर्ड पे पढ़ने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है एंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, क्रिटिकल इंडेंजर्ड। तो उसमें से आप देखेंगे ना कि किस तरीके से वहाँ पे है वल्नरेबल सेक्शन में कौन से रखे गए हैं, तो वो सारी चीज़ें क्या है यही दर्शाते हैं। यहाँ पे हमारे ही कारण जीव जंतु भी बहुत ज़्यादा थे जो कि विलुप्त हो रहे हैं। और यहाँ तक कि पहले तो जो एक बाज नाम का पक्षी था जिसकी दृष्टि बहुत तेज होती थी, जिसे आपके यदि रूरल एरिया में बोला जाए तो चील बोलते थे कभी-कभी, ठीक है। तो वो पक्षी गायब हो गया और उसको तो छोड़िए, कौवा आप नहीं देखने को मिलेंगे आपको। जो कौवा है तो वो अब आपको देखने को बहुत ही कम मिलेगा। हालांकि आप लोग देखते ही कहाँ हो, हम लोग देखते ही कहाँ, इतना टाइम ही कहाँ रहता है कि कोई बाहर निकल के देख ले। लेकिन फिर भी कभी ध्यान दीजिएगा सुबह शाम के टाइम पे, तो वहाँ पे बिल्कुल भी आपको अब कौवों की प्रजाति कभी कहीं बहुत ही रेयर में देखने को मिल जाए, लेकिन अब नहीं मिलती। पहले माना जाता था कि कौवा घर पे बोल दे तो ऐसा कहते थे कि मेहमान आने वाला है, ये संदेशा दे रहा, लेकिन अब उनकी प्रजाति कहीं ना कहीं वो गायब हो गई है। तो वो सारी चीज़ें हम ही लोगों की वजह से हो रहा है। तो हम अपना विकास कर रहे हैं, लेकिन पता नहीं कितनों का विनाश कर रहे हैं और कितनों के साथ साथ उस विकास में हम अपना भी विनाश करते जा रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है यहाँ पे, इसीलिए बताया गया कि भविष्य की मेरी संभावनाओं पर भी असर डालता है। इसलिए क्या है कि हमें सतर्कता से चुनाव करना चाहिए, अपनी वर्तमान ज़रूरतों का ही नहीं दीर्घकालीन हितों का भी ध्यान रखना चाहिए। तो ओवरऑल पूरा समझ में आए जो हमने कुछ यहाँ पे आलोचकों की बात सुनी, जो हमने इसकी कमियां देखी, जो अच्छाइयाँ देखी, उससे अब हमें समझ में आता, सीधे तौर पे निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं कि हमें कुछ ऐसी स्कीम लानी होगी, कुछ ऐसी योजनाएं लानी होगी जो क्या हो कि वर्तमान की ज़रूरतों को तो पूरा करे, लेकिन दीर्घकालिक जो आने वाली पीढ़ी है या आने वाला समय है उसको नुकसान ना पहुंचाए। ये बात हमें ध्यान रखनी होगी। और यहाँ पे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल लाया गया था उसका टू थाउजेंड थर्टीन तक, मतलब थर्टी तक टारगेट रखा गया है, सेवेंटी गोल है उसमें, सेवनटीन गोल है। तो वहाँ पे यही बातें कही गई हैं कि हम सब पे ध्यान देंगे, हम सिर्फ एक पे ध्यान नहीं देंगे। हम जहाँ भी काम करेंगे वहाँ पे हम इन्वायरमेंट को तो बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले हैं। यानी कि अब इन्वायरमेंट को आप जितना खतरा पहुंचाओगे उतना ही आपको कहीं ना कहीं, मैंने आपको कल भी बताया था, कि उत्पादित करना होगा। और यदि आप ऐसा नहीं करते हो तो उसके तहत आपको कुछ भी मतलब सज़ा वगैरह जो भी प्रावधान है हो सकता है। तो और उसके कुछ आपको कारण बताने होंगे, जो भी है आप पूरा उसको देखेंगे तो समझ में आएगा। तो इससे अब आप कंक्लूजन भी निकाल सकते हैं, यानी ओवरऑल आज हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है। अब हम कल से पार्ट इसके सेकंड में आएंगे, ठीक है। तो आप लोग पढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट, और खुश रहिए, मस्त रहिए, एंजॉय कीजिए। लेकिन हाँ, पढ़ाई छोड़ के एंजॉय मत कीजिए, पढ़ाई के साथ साथ कीजिए, ठीक है।